आज भाजपा बेटी बचाओ का नारा देती है, पर अपने बलात्कार के दोषी विधायक, सांसद और मंत्रियों को बचाने का घृणित अपराध कर रही है। क्योंकि जुमलों की इतनी वर्षा हुई कि मेरी बहनें आज देश की गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी से त्रस्त हैं, जिसकी वजह से उन्हें घरेलू हिंसा का शिकार होना पड़ रहा है। केरला में हमें सुना कि आपका आगे का है कि देश की विधानसभाओं में, देश की लोकसभाओं में तैंतीस प्रतिशत कानून जो है वो आ गया, लेकिन लागू नहीं हो रहा। ये जुमला और धोखा हुआ है कि कोमल है कमजोर नहीं तू, कोमल है कमजोर नहीं तू, शक्ति का नाम ही नारी है, जग को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है। मैं पिछले साठ दिनों में बीस राज्य और तीस शहरों से गई हूं। उसमें पंद्रह में तेरह वो राज्य हैं जिनसे आपकी भारत जोड़ो न्याय यात्रा गुजरी है। मैं उन दस राज्यों में गई जहां से आपकी भारत जोड़ो यात्रा गुजरी है। आज देश की आधी आबादी की नजर इस नारी न्याय सम्मेलन की ओर तरफ टिकी हुई है। आज पांच गारंटी की आप घोषणा करने जा रहे हैं, जिसका बेसब्री से आधी आबादी को इंतजार है, क्योंकि जुमलों की इतनी वर्षा हुई कि मेरी बहनें आज देश की गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी से त्रस्त हैं, जिसकी वजह से उन्हें घरेलू हिंसा का शिकार होना पड़ रहा है। राहुल गांधी जी, जब मैं महिलाओं में नारी न्याय सम्मेलन के माध्यम से गई, उन्होंने हमारे पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न शहीद श्री राजीव गांधी जी को याद किया, जो आपके पिताजी भी हैं। याद किया उन बहनों ने कि आज चौदह लाख बहनें जो देश में पंच और सरपंच हैं, पार्षद और मेयर हैं, वो उन्हीं की देन है। हम आज शहीद राजीव गांधी जी को श्रद्धांजलि देकर एक बार पुनः पुनः याद करते हैं। राहुल गांधी जी, बहनों ने बताया कि केरला में राजीव जी के अधूरे सपने को, अधूरे सपने को आगे ले जाने का काम आपने करने का जो संकल्प लिया है। केरला में हमें सुना कि आपका आगे का है कि देश की विधानसभाओं में, देश की लोकसभाओं में तैंतीस प्रतिशत कानून जो है वो आ गया, लेकिन लागू नहीं हो रहा। ये जुमला और धोखा हुआ है। आज हमारी आधी बहनें इस आरक्षण के लागू होने का इंतजार कर रही हैं और अधिक ओबीसी बहनों की उम्मीदें आपसे जागी जब आपने ये कहा कि महिला आरक्षण कानून में हमारी ओबीसी बहनों को बराबरी का सम्मान और स्थान दिया जाएगा। इसके लिए मैं ओबीसी बहनों की तरफ से आपका पहले से धन्यवाद करती हूँ। राहुल जी, मैं सिर्फ उत्तर प्रदेश, उन्नाव, हाथरस, कानपुर के पिता का आत्महत्या करना, क्योंकि दो नाबालिग बेटियों के बलात्कार के बाद उन्हें न्याय नहीं मिला। उत्तराखंड की अंकिता भंडारी का परिवार न्याय मांग रहा है। गुजरात की बेटी बिल्किस बानो के बलात्कारियों को रिहा करने का काम भाजपा की सरकार ने किया।
आप उनके साथ खड़े रहे। हरियाणा की बहादुर बेटी हमारी साक्षी मलिक न्याय मांग रही है। हमारी मणिपुर की आदिवासी बेटियों के साथ सामूहिक बलात्कार होता है। आपकी भारत जोड़ो यात्रा के बाद ये फैसला आपका था कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा पूर्व के मणिपुर से शुरू होगी। आज भी मणिपुर जल रहा है। आदिवासी बेटियां जो सामूहिक बलात्कार का शिकार हुई वो न्याय मांग रही हैं। आज भाजपा बेटी बचाओ का नारा देती है, पर अपने बलात्कार के दोषी विधायक, सांसद और मंत्रियों को बचाने का घृणित अपराध कर रही है। राहुल जी, देश की आधी आबादी को बताना आज एक बार फिर जरूरी है। जो पूछते हैं CONGRESS ने इस आधी आबादी के लिए क्या किया, ये CONGRESS ही है जो घरेलू हिंसा कानून लेकर आई, ये CONGRESS ही है जो कन्या भ्रूण हत्या पर कानून लेकर आई, ये CONGRESS है जिसने राष्ट्रीय महिला आयोग बनाकर महिलाओं को न्याय देने का काम किया, ये CONGRESS है जो निर्भया जैसे अपराध में एक उदाहरण पेश किया कि जब आप पीड़िता और उसके परिवार की मदद करना चाहते हैं, उन्हें न्याय देना चाहते हैं, तो निर्भया में हमने ये करके दिखाया कि न्याय कैसे दिया जाता है। हम लोगों ने मैटरनिटी लीव, गर्भवती बहनों को काम के दौरान मैटरनिटी लीव का कानून हम लेकर आए। कार्यस्थलों पर यौन उत्पीड़न का कानून CONGRESS लेकर आती है। श्रमिक बहनों को समान वेतन मिल पाए ये CONGRESS कानून लेकर आती है। दहेज निषेध कानून CONGRESS लेकर आती है। महिलाओं का के साथ अश्लील हरकत करने पर भी एक अपराध माना जाएगा, ये CONGRESS के शासनकाल में ही संभव हो पाया है। मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे साहब और CONGRESS के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी जी के साथ श्रीमती सोनिया गांधी जी का भी धन्यवाद करना चाहती हूं, जो महिला के तौर पर 20 साल तक अध्यक्ष निर्विरोध चुनी गई और इस पार्टी को ताकत देने का काम करती रही। आज ये जो आधी आबादी है, श्रीमती सोनिया गांधी जी का भी इसलिए धन्यवाद करना चाहते हैं क्योंकि आज आपने नारी न्याय के तहत आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय और सामाजिक न्याय और सुरक्षा देने की बात की है। राहुल जी, मैं एक अखबार सिर्फ आपको सौंपूंगी। इस अखबार की हेडलाइन है कि आज भी हमारे देश और गांव में 97% हमारी बेटियां पीरियड्स में कपड़ा इस्तेमाल करने को मजबूर हैं। हमारी बहनें सैनिटरी पैड गांव-गांव में बनाकर इसमें सामाजिक सुधार और न्याय करना चाहती हैं। मुझे उम्मीद है आर्थिक न्याय के तहत हर महिला के हाथ में काम होगा और अपनी कमाई होगी। आने वाली गारंटियों में इसकी झलक हमें देखने को मिलेगी। हर महिला के हाथ में अपनी कमाई और अपना जो है काम होगा। आर्थिक सशक्तिकरण की बात आपने की है। मैं एक बार फिर से मंच का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। मैं दो शब्द कह के बात को समाप्त करूंगी, जो राहुल जी भी कहते हैं हम लोगों के लिए कि कोमल है कमजोर नहीं तू, कोमल है कमजोर नहीं तू, शक्ति का नाम ही नारी है, जग को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है, मौत भी तुझसे हारी है।